अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। नगमा किचन में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू और मटर की सब्ज़ी मेरे तरीके से। तो चलिए फिर देखते हैं और आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं ले ली हूँ ये वाइट वाला मटर। इसको मैं रात में ही भिगा करके रख दी थी ओवरनाइट के लिए और ये अच्छे से देखिए फूल गया है। और इसी के साथ यहाँ पर मैं ले ली हूँ ये एक बड़े साइज़ का आलू। तो चलिए इसको मैं डाल देती हूँ प्रेशर कुकर में। तो चलिए मैं इसको डाल देती हूँ ये कुकर में। और इसी के साथ डाल दूँगी ये आलू भी। ये एक बड़े साइज़ का आलू मैं ली हूँ। इसमें अब डाल देंगे पानी। तो ये देखिए पानी भी मैं डाल दी हूँ इसमें। इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच भर के नमक। ये देखिए आधा छोटा चम्मच डाल देंगे हल्दी। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। तो अब मैं कुकर का ढक्कन लगा करके अच्छे से आलू और मटर को गला लूँगी। तो चलिए इसको रख देते हैं गलने के लिए। चलिए चेक कर लेते हैं हमारा आलू और मटर गला है या नहीं। तो ये देखिए अच्छे से ये गल गया है, ये देख सकते हैं आप। थोड़ा सा मैं आलू को चम्मच की मदद से हल्का सा मैश कर देती हूँ। ये देखिए बहुत अच्छे से गल गया है ये। तो चलिए फटाफट से हम बनाते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैं कढ़ाई रख दी हूँ, गैस कर दी हूँ चालू। इसमें मैं डाल देती हूँ एक बड़ा चम्मच भर के तेल। तो ये देखिए तेल में डाल दी हूँ, तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें मैं डाल देती हूँ एक तेज़ पत्ता। ये देखिए इसको मैं दो टुकड़ा कर रही हूँ, तो ये मैं डाल देती हूँ इसमें। अब इसमें मैं डाल देती हूँ एक मीडियम साइज़ का प्याज। ये देखिए इसको मैं बारीक कट कर ली हूँ, थोड़ा सा मैं बचा रही हूँ इसमें से। और इसी के साथ मैं डाल दूँगी ये बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। तो ये मैं चार से पाँच हरी मिर्ची काटी हूँ।
प्याज को अच्छे से हम गोल्डन होने तक पकाएँगे। प्याज देखिए हल्का गोल्डन हो गया है तो इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। ये देखिए, अदरक लहसुन को भी हम थोड़ी देर चलाते हुए भून लेंगे। ये देखिए अदरक लहसुन को भी मैं चलाते हुए एक मिनट भून ली हूँ। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ दो मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक कटा हुआ। ये देखिए यहाँ पे मैं ले ली हूँ। इसमें मैं डाल देती हूँ नमक। तो नमक ध्यान से डालिएगा, पहले भी हम आलू मटर गलाते समय डाले थे नमक, तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा डाल रही हूँ ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। और इसी के साथ डाल दूँगी पाउडर मसाले। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ ये एक चम्मच भर के मिर्ची पाउडर, एक चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच डाल देंगे जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच डाल देंगे हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच मैं डाल दूँगी चाट मसाला। अच्छे से इसको मिक्स कर देते हैं। थोड़े देर ढक करके हम टमाटर और मसालों को अच्छे से हम भून लेंगे। टमाटर भी हमारा अच्छे से गल जाए और मसाला भी अच्छे से भुना जाए। तो इसको मैं ढक देती हूँ। चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए टमाटर भी हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और मसाला भी अच्छे से भुना गया है हमारा। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ जो मटर और आलू हम गला करके रखे हैं वो डाल देते हैं इसमें।
थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल करके खंगाल के डालती हूँ इसमें। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। इसमें मैं डाल देती हूँ एक चम्मच भर के गरम मसाला पाउडर। तो मैं ये वाला मसाला डाल रही हूँ जो मैं कल बनाई थी। तो इसी में से मैं एक चम्मच भर के डाल देती हूँ। आप कोई भी गरम मसाला पाउडर डाल सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं थोड़ा सा पानी और डाल रही हूँ इसमें। ठंडा होने के बाद और गाढ़ा हो जाता है तो मैं थोड़ा सा और पानी डाली इसमें। तो अब मैं इसको ढक देती हूँ। ढक करके दो से तीन मिनट में पका लूँगी ताकि सारी चीज़ें अच्छे से आपस में मिक्स हो जाए। तो चलिए मैं इसको ढक देती हूँ। चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी आलू मटर की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई। तो इसको मैं इसी तरीके से रहने दूँगी, क्योंकि ये जब ठंडा होता है तो और गाढ़ा हो जाएगा। तो इस पर मैं डाल देती हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ। ये सब्ज़ी एकदम तैयार हो गया बन करके। चलिए मैं आप लोगों को निकाल करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए माशाल्लाह।
ऊपर से मैं इस पर डाल देती हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर, थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा डाल देती हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो ये देखिए, ये हमारे आलू और मटर की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई और माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। आप लोग कभी बनाइएगा इस तरीके से और बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को। ये देखिए, आप इसे ऐसे भी खाएंगे तो माशाल्लाह बहुत अच्छा लगता है। आप लोग कभी बनाइएगा और बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और रेसिपी के साथ। तो अभी के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।